Hello friend, popular TV serial Gham Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि आशका को पता चली रजत और सभी की शादी की सच्चाई किया बड़ा नाटक तो वहीं सभी करेगी नाटक आशका के जाल में फंसने का और बचाएगी रजत की इज़्ज़त। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ मेनका आशका को ये बड़ी खबर दे देगी कि उसकी बेटी सई उससे बहुत प्यार करने लगी है, इसलिए उसने उसके लिए वर्ल्ड बेस्ट मॉम का कप परचेज किया है। तो वहीं आशका बेसब्री से सई के आने का वेट कर रही होगी कि कब सई आएगी और उसे उसका गिफ्ट देगी। तो वहीं सई खाली हाथ घर लौट के आ जाएगी, जहां आशका शॉक्ड हो जाएगी और बार बार इनडायरेक्ट वे में सभी से पूछेगी उसके गिफ्ट के बारे में, लेकिन सई आशका को कुछ नहीं बताएगी। तो वहीं सई की नानी आशका से कहेगी कि सई बेबी ने मग लिया तो था, लेकिन वो आपके लिए नहीं बल्कि अपनी परी आंटी के लिए लिया था। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे जहां सई की नानी आशा आशका से ये बड़ा खुलासा भी कर देगी कि रजत ठक्कर जिससे शादी कर रहा है वो लड़की कोई और नहीं बल्कि खुद Savi भोसले ही है। तो वहीं आशका सच्चाई जानकर गुस्से में आग बबूला हो जाएगी और अपने खेल को खराब होने से पहले ही आशका जाने वाली है सभी के पास। उसके सामने आशका अपने घड़ियाली आंसू बहाने वाली है और भड़काने वाली है उसे रजत के खिलाफ, जहां आशका सभी से कहते हुए नजर आएगी कि सभी ये तुम क्या करने जा रही हो, उस रजत ठक्कर की बातों में मत आओ, तुम उनसे शादी करके बड़ी पूरी जिंदगी बर्बाद कर लोगी। उसने और उसके घर वालों ने मुझे बहुत टॉर्चर किया था, जिसे सोचती हूँ ना तो मेरी रूह कांप जाती है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां सभी अपने मन में सोचेगी कि मैं जानती थी अगर आशका जी को हमारी शादी के बारे में पता चलेगा तो वो हंड्रेड परसेंट अपनी पूरी कोशिश करेंगी हमारी शादी को रोकने की। तो वहीं सभी गलती से सुन लेगी अर्श और आशका के बीच की बातें, जहां पर वो लोग एक दूसरे से कह रहे होंगे कि अगर ये सभी नहीं मानेगी हमारी बात तो कोई बात नहीं, हम मीडिया में इस रजत की बदनामी फैला देंगे कि अपनी बेटी सई की कस्टडी को पाने के लिए अपने पैसों के दम पर रजत सभी से शादी कर रहा है। जहां सभी सीधे सीधे पार्टी में पहुंच जाएगी और कहेगी कि मिस्टर रजत ठक्कर, ये शादी नहीं हो सकती क्योंकि आशका जी ने मुझे तुम्हारी सारी सच्चाई बता दी है। जहां रजत और उसका पूरा परिवार शॉक्ड हो जाएगा और ये देखकर अर्श और आशका होने वाले हैं खुश। तो वहीं दोस्तों सई की खातिर सभी करेगी बड़ा नाटक जिसमें फंस जाएगी आशका। तो दोस्तों और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।